अगर आप होरर या क्रीपी कंटेंट पसंद करते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए तक कि आप हमारा कोई भी वीडियो मिस्ट नहीं कर पाएं तो दोस्तो आज मैं human centipede का first sequence यानि की पहला पाद explain करने वाला हूँ जो कि एक Dutch horror movie है और ये Tom 6 द्वारा direct की गई है इस movie को 2009 में release किया गया था लेकिन कई जगे से इसे अपने violence के कारण बेंड कर दिया गया था ये movie नाज़ the human experiment से inspired है जो कि world war 2 के दोरान केडियों पर किया ज जाता था कई बार तो केडियों को आपस में जिन्दा सिल दिया जाता था जो कि काफी इन human punishment थी तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम सीधा चलते हैं वीडियो की तरफ शुरुआत में हम देखते हैं कि एक आदमी जिसका नम प्रोफेसर जोसेफ हाइटर था वो अपने सिलवर मरसेडीज में बेटकर एक फोटोग्राफ देख रहा था जिसमें की तीन रोट विलर डॉक्स एक सीधी लाइन में एक के पीछे एक खड़े थे तबी वहाँ एक ट का ट्राइवर भार निकलकर जंगल में ट्वालेट के लिए जाता है जिसकी तरफ प्रोफेसर जोसेफ गन का निशाना लगाता है और यह सीन यही पर कट हो जाता है दूसरे सीन में हम दो लड़कियों का देखते हैं जिनका नम जैनी और लिंसी था वेसे तो यह दोनों अम लोकेशन उन्हें नहीं पता थी और होता यह है कि बीच जंगल में वो दोनों बहुत आगे निकल जाते हैं और कहीं खो जाते हैं जेनी गाली को यूटन लेती है कि तब भी गाली का टायर पंक्चर हो जाता है और दोनों प्रोबलम में फस जाती है वो कार सरीस वालों को मदद लेंगे और हम देखते हैं कि कुछी समय में वहाँ नजदीक से कार निकलती है जिससे क्यों मदद मांगते हैं लेकिन कार में बेठा हुआ भद्दा सा बूरा आदमी उन्हें अकिला देखकर गंदे गंदे इशारे करता हैं जिससे की वो डर जाती है और कार को अंदर कि तभी अचानक वहाँ तेज बारिश होने लगती है और उनके उस घर पोशने तक वो दोनों पूरी तरीके से बीग चुकी थी वो दोनों उस घर के दर्वाजे पर नौक करते हैं और हम देखते हैं कि अंदर से वही प्रोफेसर जोसेफ दर्वाजा खोलता है जेनी और ल इनसी प्रोफेसर के घर को गोल से देखते हैं और वो नोटिस करते कि दिवारों पर अजीब-जीब तरीके की पेंटिक्स लटकी थी जो की काफी दिस्टरबिंग थी प्रोफेसर उनसे पूषता है कि क्या वे टूरिस्ट है और वे उनने बताती है कि दोनों न्योक से हैं और यूरोप गुमने आई है वो प्रोफेसर को काल सर्विस वालों को फोन करने को कहती है जिसे कि वो अंसुना करके उनसे एक सवाल करता है कि क्या दोनों रिलेटिव से हैं पर वो ना कहकर बताती है कि वो रिलेटिव सो नहीं है लेकिन दोनों फ्रेंज जरूर है प्रोफेस प्रोफेसर दोनों के पानी में रोहेपनल नाम का एक ड्रग मिला देता है जो कि लिंसी पूरा पी जाती है लेकिन जेनी से पानी का ग्लास गिर जाता है जिस पर प्रोफेसर गुस्सा आओकर दोनों के साथ जानवों जैसा बरताव करता है प्रोफेसर गिरा हुआ पानी साफ इसलिए उसे कुछ नहीं होता जैनी प्रोफेसर से एक और कॉल करने को कहती है लेकिन वो उसे माना कर देता है और जैनी की गर्दन में वो इंजेक्शन गुसा देता है जिससे कि वो भी भेश हो जाती है अगली सुबर प्रोफेसर डैनिंग टेबल पर बेट कर अपना ब्रेक्वास्ट कर रहा था और इदर लिंसी और जैनी दोनों को होश आता है और वो खुद को प्रोफेसर की लेबरेटरी में बेट से बंदा हुआ पाती है और पास में वही ट्रक ड्राइवर बंदा हुआ था जो की मूवी की स्टाटिक में दिखाया गया था तब ही प्रोफेसर वहां आता है और ट्रक ड्राइवर से कहता है कि वो मैच नहीं करता और इसी वज़े से उसे मरना होगा और प्रोफेसर एक टॉक्सिक इंग्जेशन उसकी नसों में इंग्जेक्ट कर देता है जिससे की वो ट्रक ड्राइवर देखते ही देखते तलब तलब कर मर जाता है और प्रोफेसर उस ट्रक ड्राइवर को अपने बेक्याट में दफन कर देता है हम देखते हैं कि प्रोफेसर एक जापनीज आदमी को अपनी बेहोशी की दवा वाली डाट गंग से बेहोश करके लाता है और वो भी उसे जेनियोल इंसी के बगल वाले बेट पर बान देता है जब सभी को होश आता है तो वो जोर जोर से चिला रहे होते हैं उन्हें ये भी नहीं पता था कि आखिरका प्रोफेसर उनके साथ क्या करने वाला है लेकिन जल्दी प्रोफेसर उनका एक कन्फुजन खुदी दूर कर देता है वो अपने आपको डॉक्टर जोसेफ हाइटर न सी और उस जापनीज आदमी पर करने वाला था क्योंकि उनके स्किन टिशूज आपस में मेच होते हैं वो उन्हें आप्रेशन के बारे में बताता हुआ कहता है कि सबसे पहले वह उन तीनों के गुटनों के लिगामेंट्स को हटा देगा ताकि वह खड़े में हो पाए और स से वो उनके हिप की स्किन उधेड़कर उनके चेहरे की चमली निकालकर हिप की स्किन को उनके चेहरे से जोड़ेगा जिससे कि वह तीनों सब्जेक्ट को जोड़कर एक साइमस ट्रीपलेट बनाएगा जो की डाइगरा में बने फिगर के अनुसार होगा सब्जेक्ट एज अपना खाना खाएगा तो खाना उसके पेट से होकर जो वेस्ट मटेरियल के रूप से निकलेगा और उसके एनस से सीधा सब्जेक्ट B के मुह में और उससे होकर सब्जेक्ट C के एनस से पूरा वेस्ट बहार आएगा जो कि काफी घिनोना था और इस प्रकार तियार होगा ड डॉक्टर जोसेफ जापनीस आदमी को एनेस्टेसिया दे देता है जिससे की वो भेंश हो जाता है और डॉक्टर जैनी की तरफ आता है जो की जोर-जोर से चिल्ला रही थी डॉक्टर जैनी को एनेस्टेसिया दे रहा होता है इतने में लिंसी अपने आपको दादों की मंदत से खोल लेती है और वहां से भागना लगती है लेकिन उसके हाथ में नीडल लगी होने के कारण उसकी चमली खीशती जाती है और उसके हाथ से खून बेहने लगता है लिंसी भाग कर एक कमरे में जाती है और डोर को अंजल से लॉक कर लेती है लेकिन डॉक्टर महां के ग्लास चली जाती है जिसका फायदा उठाकर लिंट सी वहाँ से भाग जाती है वो सीधा डॉक्टर जोसेफ की लेबरेटरी में जाती है और जेनी को खुलती है जोकि एनेस्थेश्या की वज़े से बहुश पड़ी थी और वो उससे घसीत वह बाहर ले आती है लेकिन पीछे से डॉ उठाकर से मार्क करता है और वो उनके चेहरे और उनके हिप्स की छमल को निकाल देता है डॉक्टर जोसेफ का ऑपरेशन के घंटों तक चलता है और सीन यहीं कट हो जाता है और कोछ दिनों के बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर जोसेफ ड्रिंक कर रहा था और सामने उसका बनाया हुआ यूमन सेंटिपीड जमीन पर पड़ा हुआ था उन तीनों के गाव अभी तक ठीक से भरे भी नहीं थे और वो उन्हें जब अरजस्ती खड़ा करता है। हम देखते हैं कि जापनी जाद में सबसे आगे था यान कि वो लीड था लिंसी बीच में थी और जेनी सबसे आखरी में थी यानि कि वो सेंटिपीड की टेल थी। डॉक्टर जोसेफ उन्हें घुटनों के बल खड़ा करके उनकी फोटो ले रहा था जिससे कि उन्हें काफी दर्द मेसूस हो रहा था। वो सभी को आएने में अपनी परच्शह रिखाता है और अपनी इस हालत को देखकर तीनों सिर्फ रोय जा रहे थे। डॉक्टर जोसेफ उन्हें पिंजरे में बन रखता था और पाल तु जानवर जैसा बढ़ताओ करता था। ऐसा कई दिनों तक चलता रहा। वो उस जापनी जादमी को खाना भी कुट्टे की तरह ही देता था। जब उस जापनी जादमी ने इस चीज़ का विरूत किया तो डॉक्टर जोसेफ उसका जब्रा तोड़ देता है और सीन यहीं कट हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि डॉक्टर जोसेफ में उनके साथ जादमी जैसा विवार कर रहा है कि तबी जापनी जादमी को टॉलेट जाना पड़ता है और उसका सारा वेस्ट यानि की मल सीधा लिंड्सी के मुल में जाता है और लिंड्सी को ना चाकर भी जापनी तक कोई भी एनर्जी का सौर्स नहीं पहुच रहा था वो काफी दिनों से भुकी थी और उसकी बाडी कमजोर हो रही थी जिसके कारण उसके सकार्स भी नहीं बर पा रहे थे और इसा लग रहा था मानना वो मरने वाली है डॉक्टर जोसेफ उसे रिप्लेस करने का सोच रह थी डॉक्टर जोसेफ कहता है कि वो अपनी रिसेर्च में इतना बिजी रहता है कि भाग कम ही निकलता है उन से उन दुनों ललकियों के बारे में कुछ भी नहीं पता वो पुलिस ऑफिसर को कुछ पीने के लिए पूछता है जिस पर पुलिस ऑफिसर उसे कॉफी मांगते हैं कि लोगों ने उसके घर से किसी अमेरिकन ललकी की चीखे सुनी है और कई लोगों ने डॉक्टर जोसेफ की मर्सेडीस उस ट्रक के पास देखी थी जिस ट्रक का ड्राइवर भी कई दिनों से गायब था डॉक्टर जोसेफ पुलिस वालों पर जोगर से चिल लाता है और उन बिना वारेंट एक आम आदमी को प्रेशान नहीं कर सकते हैं और वो ऑफिसर तुरंत डॉक्टर के खिलाफ वारेंट लेने चले जाते हैं जब डॉक्टर जोसेफ नीचे अपनी लेबरेटरी में जाता है तो उसे वहाँ कोई नहीं दिखता क्योंकि वह तीनों छिप गए थे और डॉक्टर जोसेफ के अंदर आते ही वो उसके पेर में सर्जिकल नाइब गुसा देते हैं जिससे डॉक्टर जमीन पर गिर जाता है और जापनी आदमी डॉक्टर के गले पर जोड से काड़ता है जिससे की उस जगे का मास भार आ जाता है और तीनों महास से भाग कर पिछे आ जाता है और सीड़े उपर पड़ा खुन चाटना लगता है जापनीज आदमी वहां से भागने के लिए डोर का ग्लास तोर देता है कि तब धायर डॉक्टर वहां भी आ जाता है और जापनीज में कांच के तुकले से अपना गला काट लेता है जिससे कि उसकी मौत ह जाती है डिटेक्टिव क्रांस और ऑफिसर वालर वहां आ जाते हैं और उन्हें वहां कोई नहीं दिखता डिटेक्टिव नीचे लेवरेटरी में जाता है और वहां भी उसे कोई नहीं मिलता इधर पुलिस ऑफिसर को नचा होने लगता है क्योंकि उसने थोड़ा सा पानी पी लिया था, डिटेक्टिव क्रांश के ढूमने पर उसे जापनिज आदमी और बाकी के दो लोग भी मिल जाते हैं, लेकिन बहुती बुरी हालत में, और जिब डिटेक्टिव क्रांश डॉक्टर जोसेफ को पकरने जाता है, तो वो देखता है कि डॉक्टर जोसेफ पूल के युवन सेंटिपीड और मुवी यहीं खत्म हो जाती है दोस्तों यह मुवी एक संकी डॉक्टर के एक घटिया एक्सपेरिमिंट पर बेस्ट है जो कि भगवान के नियोंगों के खिलाफ एक अलगी क्रियेचर बनाना चाहता था और अपनी सनक के चलते हैं तीन मौसमों की जि अलद भी खराब थी बची थी तो सिर्फ लिंट सी वह भी एक इसी सिच्वेशन में जहां पर मोद भी आरमदायक लगे तो दोस्तों यह ता हुमन सेंटिपीड पार्ट वन का एक्स्प्लेनेशन अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में बताएं कि बाक